हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम बैक टु स्पून अफ क्यालकटा, आज मैं आपके साथ एक बहुत ही फेमस मैंगलर स्टाइल चिकन घी रोस्ट की रेसीपी शेयर करने वाली हूँ, सो लेट्स गो एंड चेक इट आउट, पहले हम 600 ग्राम चिकन को अच्छे से फॉक्स से फ्रिक कर लेंगे ताकि यह और भी सॉफ्ट और प्लेवर्सम हो, इसके बाद इसे 3 टेबल स्पून दही, 3 फॉर्ट टी स्पून अध्रक्रसुन का पेस्ट, 1 फॉर्ट टी स्पून हल्दी पाउडर, 2 टी स्पून कश्मीरी लार मिर्च पाउडर और 1 अना हाफ टी स्पून नमक से एक घंटे के लिए नारिनेक कर लेंगे, इसके बाद पैन में 1 फॉर्ट टी स्पून मेथी, 3 फॉर्ट टी स्पून जीरा, 1 टेबल स्पून धनिया, 1 टी स्पून सॉफ, 1 टी स्पून काली मिर्च, 5 लसुन ग्लोप्स थिनली स्लाइस्ट, 1 अना हाफ इंच दाल चीमी, 5 लॉंग, और बेदगी चिलीज ड्राइ रोस्ट कर लेंगे, मैंने यहाँ पर ज्यादा चिलीज रोस्ट करा है, लेकिन ब्लेंट करते वक्त मैंने 4-5 चिलीज यूस किया है, और अगर आप चाहे तो चिलीज अलग भी रोस्ट कर सकते हो, वह ज्यादा इजी होगा, आफ्टर रोस्टिंग मसाले को थोड़ा ठंडा करके उसके बाद मैंने फाइनली ब्लेंट कर लिया है, और ब्लेंट करते वक्त मैंने 2 टेबल स्पून इम्डी का पानी और 2 टेबल स्पून नॉर्मल वाटर भी एट करा है तो ब्लेंड इट नाइसली, अब हमें गरम पैन में वान पोट कप घी डाल के इसमें सारे चिकन पीसे स्ट्राइ कर लेना है मैंने यहाँ पर गैस का फ्लें मीडियम टू लो में रखा है और चिकन को फ्लिप करकरके अल्मोस्ट 15 मिनिट तक फ्राइ करा है अब हम पैन में ब्लेंड इट मसाले डाल के इसे तुड़ा पका लेंगे पकाते वक्त अगर आपको लगे तो आप टेस्ट राइस थोड़ा नमक एट कर लीजिएगा 0-0-0-6-0-18-onen चा वर अड़ो After two minutes of cooking in medium flame, add 1 cup of water and give it a boil now add the fried chicken pieces in medium to low flame, cover and cook it for 5 minutes then flip the pieces and again cover and cook it for 5 more minutes now add some fresh curry patta mix it well and cook it for 3-4 minutes lastly add a teaspoon of honey to balance the taste of Emily and your Mangalore style chicken ghee roast is ready to add a different flavor to your rotis and parathas so friends if you have made my recipes good or you know any recipes you can tell me in the comment box below do like and share guys see you soon